सो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है that is thermodynamic probability. आज हम पढ़ेंगे thermodynamic probability आखिर होता क्या है। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत सिंपल। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि thermodynamic system is taken. हमने कोई थर्मोडायनेमिक सिस्टम लिया है। अब थर्मोडायनेमिक सिस्टम क्या होता है जस्ट लास्ट तक आपको पता चल जाएगा, don't worry. कोई ऐसा सिस्टम है जिसमें हम thermodynamic probability निकालेंगे, थर्मोडायनेमिक सिस्टम निकालेंगे ना। मान लो कोई सिस्टम लेते हैं, थर्मोडायनेमिक बता दो। Consider a system is taken and filled with an ideal gas, जो कि आइडियल गैस के द्वारा फिल की गई है, मतलब उसमें आइडियल गैस भरेंगे। जब गैस भरेंगे तो मॉलिक्यूल्स के बारे में चर्चा करेंगे, नहीं गैस भरेंगे तो पार्टिकल्स के बारे में चर्चा करेंगे। बात क्लियर हो रही है ना? तो ideal gas of total number of molecules N. अब ये मत सोचिएगा अभी तक हमने पार्टिकल भरा इसमें गैस क्यों भरे। गैस भरेंगे तो उसमें मॉलिक्यूल्स के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले बता दें उसमें हमने N one N two N three molecule gas के मॉलिक्यूल्स मानेंगे, अदरवाइज आपको पार्टिकल डालना तो आप पार्टिकल डाल दीजिए, सिंपल सा स्टेप है। तो total number of molecules capital N and they are distributed in K energy cell, और ये जो है के एनर्जी सेल में क्या है डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं। लेट हमने मान लिया, मतलब कोई एनर्जी सेल है, जैसे मान लीजिए कोई एक कंपार्टमेंट है, ठीक, कोई कंपार्टमेंट है, इसमें हमारे छोटे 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 गैस के मॉलिक्यूल्स हैं। अब इसमें एनर्जी सेल बनाएंगे, सेल मतलब छोटा छोटा भाग ये, और सभी बराबर बराबर भागों में होंगे एनर्जी सेल। जैसे आपने दो कंटेनर रख लिया, एक छोटा एक बड़ा, लेकिन जब इसको हम बात करें एनर्जी सेल की तो आप कुछ ऐसा ऐसा तोड़ेंगे, क्या आप दोनों में अंतर है? जितना एनर्जी सेल इसकी इतना है उतना ये सभी में है। हमने फिगर क्लियर नहीं बनाया है, है उतना ही, सिंपल। तो वही बताया जा रहा है कि इसमें मान लो के टोटल के सेल है, हमने मान लिया एन सेल मानते थे, एन वन एन टू जब पार्टिकल मान रहे हैं, मॉलिक्यूल्स मान रहे हैं, तो हमने के सेल मान लिया, आर सेल मान लीजिए, मतलब आ, गिनती नहीं है उसकी एक प्रकार से कि जो एन के पार्टिकल्स होंगे वो एन के मॉलिक्यूल्स होंगे वो के सेल्स में जाएंगे। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि let N one molecules enter first cell, माना N one molecules first cell में एंटर होंगे, N two molecules second cell में, N three molecules third cell में, N four molecule fourth cell में, ऐसे सो ऑन एन के मॉलिक्यूल्स इंटर एन के सेल। हमने ऐसा कंसीडर कर लिया। अब जानिए कि नंबर ऑफ वेज कितने तरीके होंगे, कितने तरीके होंगे कि एन वन पार्टिकल्स इसमें जा सकते हैं, वो चीज हम देखेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले लिख सकते हैं कि N one plus N two plus N three plus so on N के जो पार्टिकल, जितने भी पार्टिकल होंगे वो total number of particle capital N के बराबर होंगे। इसको हम लिख सकते हैं summation of I N I is equal to capital N लिख सकते हैं। I equal to one to K तक हमें जाना है, बना सकते हैं। चाहे इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाइए, चाहे इसको बना लीजिए, आपकी इच्छा। मतलब ये समेशन के रूप में लिख दिया गया कि I equal to one से मतलब एन वन पार्टिकल से लेकर के पार्टिकल तक का समेशन जो है वो एन है, यही लिखा गया हमारा। क्लियर। अब हम बात करेंगे now the number of ways, the number of ways to distribute distribute N one molecule in first compartment, first compartment में कितने वेज हो सकते हैं, तो वेज निकालेंगे कितने वेज होंगे, एन सी एन वन के लिए निकाल रहे हैं तो ये टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल है, फैक्टोरियल एन अपान में एन वन का फैक्टोरियल इंटू में capital N minus N one का फैक्टोरियल, ऐसे तो निकालेंगे। जब हम प्रोबेबिलिटी निकालते थे तो ऐसे निकालते थे, N C R equal to factorial N upon में factorial R N minus R का factorial into one upon two raise to power N. कब? जब हम प्रोबेबिलिटी निकालते थे। तो इधर हम नंबर ऑफ वेज निकाल रहे हैं, प्रोबेबिलिटी तो निकाल नहीं रहे हैं, तो प्रोबेबिलिटी नहीं निकालते थे तो कुछ ऐसा आता था, ऐसा आता था, उसके बोलते थे इसे नंबर ऑफ माइक्रो स्टेट। तो वैसे नंबर ऑफ वेज, कितने वेज हो सकते हैं एन वन पार्टिकल को फर्स्ट कंपार्टमेंट में जाने के लिए। सिमिलरली सिमिलरली एन टू के लिए भी निकाल लेंगे number of ways N two particle के हम लिख नहीं रहे हैं, अगर आपको टोटल देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया जा रहा है, नोट्स जाइए देख लीजिए, आप फिर टेलीग्राम पर जाइए at the rate union class search करेंगे, नोट्स आपको मिल जाएंगे, नोट्स में क्लियर आपको लिखा गया है, अब बात ज़्यादा थियरी नहीं लिखेंगे। N C two equal to क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल एन अपान में एन टू का फैक्टोरियल एन माइनस। अब देखिएगा बच्चे यहीं पर गलती करते हैं, यहाँ पर एन सी टू कर देते हैं, बट ऐसा नहीं है, ऐसा है ही नहीं। अब बताते कैसे क्यों ऐसा नहीं हुआ, देखना ध्यान। जब आपने एन वन पार्टिकल निकाल दिया एन में से, तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल बचे क्या, एन माइनस एन वन बचे। तो यही आपके पास मान लो ये कोई सेल है, आपके पास total number of particle capital N थे, इसमें से आपने एन वन को निकाल दिया, एन वन को फर्स्ट कंपार्टमेंट में डाल दिया, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल कितने बचे आपके, एन माइनस एन वन। आपके पास मान लो बीस सिक्के हैं जिसमें से आपको बीस सेल में डालना है, तो एक सेल में आपने डाल दिया, आपके पास उन्नीस सिक्के ही तो बचे, मतलब बीस माइनस एक। तो वैसे इसमें similarly the number of ways, the number of ways, बच्चे तो प्रसन्न हो गए सर आपको लिखना पड़ा, distribute N two molecule in second compartment, सेकंड कंपार्टमेंट के लिए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, capital N minus N one, यही तो बचा, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल यही बचे, C N two is equal to N minus N one का फैक्टोरियल, मतलब टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल अब इतने बचे, पहले तो एन थे, एन वन हमने निकाल के डाल दिया तो अब इतने बचे, अपान में एन टू का factorial N minus N one minus N two का फैक्टोरियल, यही तो लिखते हो भाई। फार्मूला क्या, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल का फैक्टोरियल अपान में जो निकाल रहे हो उसका फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में जो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल में से जितना निकाल रहे हो उतना माइनस करते थे। जैसे यहाँ पर एन वन था, एन अपान एन वन का factorial N minus N one. तो वैसे थर्ड के लिए निकालेंगे the number of ways, the number of ways to distribute distribute N three molecule, N three molecule in third compartment, third compartment क्या हो जाएगा, n minus N one. अब देखिए आपके पास टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल यहाँ पर इतना बचा था, जब आपने एन टू निकाल दिया टोटल इतना था, उसमें से आपने एन टू भी निकाल दिया, अब इतना आपके पास बचा है, C N three is equal to N minus N one minus N two का फैक्टोरियल अपान में एन थ्री का factorial N minus N one minus N two minus N three का फैक्टोरियल। दिख रहा है आपको, माइनस में एन थ्री का फैक्टोरियल, ठीक, कंफर्म। ये आया हमारा थर्ड कंपार्टमेंट के लिए। सिमिलरली आप फोर्थ के लिए निकाल सकते हैं, फिफ्थ के लिए, सिक्स के लिए, ऐसे सभी कंपार्टमेंट के लिए निकाल सकते हैं। हम एन एन के लिए निकालेंगे अब, ठीक, एन के के लिए, मतलब के सेल में जो जाएगा तो लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर लिखते थे थर्ड कंपार्टमेंट के लिए, अब हम लिखेंगे या थर्ड सेल लिख सकते हैं, आपकी इच्छा है। आप यहाँ पर कंपार्टमेंट की जगह सेल अगर दिखाना चाहें, फर्स्ट एनर्जी सेल, तो आप सेल दिखा सकते हैं, ठीक, सेल। अब हम लिखेंगे now the number of ways distribute K molecules, now the ways of distribute N K molecule in kth compartment या kth cell, के सेल में कितना जाएगा, ऐसे हम लिखेंगे यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल क्या बचा है, N minus N one minus N two minus so on हमारा N K minus one C N, अरे के से एक कम ही बचेगा ना टोटल। अरे देखो ये एन थ्री था, एन टू तक आपके पास टोटल बचा था, एन टू था, एन वन के पास आपके पास टोटल बचा था, जिसे हम एन के के लिए निकालेंगे तो उससे एक कम रहेगा हमारे पास, ठीक, निकालेंगे तो क्या बचेगा हमारा total number of particle n minus n one minus n two minus so on n k minus one का फैक्टोरियल। देखो फैक्टोरियल ऐसे भी लिखा जाता है और फैक्टोरियल ऐसे भी लिखा जाता है, चाहे जैसे भी आपके बुक में दिया रहे, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, याद रखना। ठीक, अपान में, अपान में क्या होगा, अपान में एन के का फैक्टोरियल, एन के का फैक्टोरियल और जितना टोटल है टोटल में से एन को घटाएंगे, मतलब n minus n one minus n two minus so one n k factorial, मतलब इसको लिख सकते हैं total n k minus one है माइनस में एन के का फैक्टोरियल, ये आया हमारा। अब हम इसको लिख सकते हैं और आगे सॉल्व करें तो n minus n one minus n two minus so one n k minus one C n k n k is equal to, ये क्या हो जाएगा n minus n one minus n two minus so one n k minus one का फैक्टोरियल डिवाइड बाई, ये क्या बचा है एन के का फैक्टोरियल तो हमारा रहेगा ही, इसको लिख सकते हैं एन माइनस कॉमन कर लीजिए, क्या हो जाएगा n one plus n two plus so one n k minus one minus sorry plus हो जाएगा ना, देखिए जब माइनस हमने कॉमन कर लिया टोटल हमारा प्लस हो जाएगा, प्लस एन के। अब हमने ऐसा क्यों किया अभी आपको समझ में आ गया, n minus n one minus n two minus so one n k minus one divide by n k का फैक्टोरियल, एन माइनस इसकी वैल्यू क्या है from equation number first n one plus n two plus n three so one n k तक, n one plus n two plus n three so one n k तक इसकी वैल्यू है कैपिटल एन, इसीलिए हमने किया कैपिटल एन का फैक्टोरियल। एन माइनस एन मतलब जीरो, जीरो का फैक्टोरियल वन, तो यहाँ पर वैल्यू वन हो जाएगी, बचा क्या हमारा n minus n one minus n two minus so one n k minus one divide इसका फैक्टोरियल डिवाइड बाई एन के का फैक्टोरियल, यहाँ पर जगह जीरो का फैक्टोरियल। एक लाइन और बढ़ाना चाहें क्या हो जाएगा, जीरो फैक्टोरियल वैल्यू वन होती है तो n minus n one minus n two minus so one n k minus one का फैक्टोरियल डिवाइड बाई एन के का फैक्टोरियल। ये आ गया हमारा n minus n one minus n two minus so one n k minus one divide by k minus one C N k के लिए। ठीक, सो यहाँ तक नोट डाउन करें, नोट डाउन करें। सो लिखेंगे इसमें इसके बाद, so the total chance for such type of molecules distribute will be, total chance क्या होगा इसको नोट करें फटाफट, नोट करें। Now the total chance, now the total chance टोटल चांस या टोटल वेज कुछ भी लिख सकते हैं, total chance of molecules distribute in such molecules लिख सकते हैं, इस प्रकार के मॉलिक्यूल्स को आपकी इच्छा है। Now the total chance of molecules distribute in all cells, total cell में ये जितने मॉलिक्यूल्स हैं तो टोटल चांस क्या हो जाएगा, तो आप टोटल चांस बता सकते हो सभी के मल्टीप्लाई के बराबर होगा, मतलब is equal to क्या होगा N C N one multiply में एन माइनस एन वन का सी एन टू मल्टीप्लाई में N minus N one C N three, यहाँ पर N minus N one minus N two भी होगा, मल्टीप्लाई में so on N minus N one minus में एन टू माइनस में सो ऑन एन के, यहाँ पर माइनस लगा देंगे, N K minus one C N K multiply के बराबर होगा। ठीक, तो ये निकल क्या रहा है, ये it is omega, it is a omega. Total हम निकालेंगे तो जिसे हम ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, यही हमारा thermodynamic probability बोलता है, यही हमारा बोलता है thermodynamic probability, ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, ओमेगा होगा। अब वैल्यू रखते चले जाएंगे, एन सी एन वन की वैल्यू क्या थी, factorial n divide by N one का factorial and n minus N one का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में, इसकी वैल्यू क्या थी इधर एन माइनस एन वन का factorial divide by N two का factorial n minus N one minus N two का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में, इसकी वैल्यू क्या थी इधर दी गई है n minus N one minus N two का factorial divide by N three का factorial n minus N one minus N two minus N three का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में, ऐसे सो ऑन होता हुआ हमारा चला जाएगा n minus N one minus, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है इधर दिखी गई है, N two minus N three minus so on minus में एन के माइनस वन का factorial divide by N K का फैक्टोरियल, यही मिलेगा। वैल्यू देखिएगा, एन माइनस एन वन का factorial, n minus N one का factorial, n minus N one minus N two का फैक्टोरियल, ये ये वाह वाह सर काटने में तो मजा आ गया। अब देखिएगा ये वाला जो सिस्टम होगा जस्ट इसके बाद वाले से कैंसिल होगा, समझ पा रहे हो ना। अब इसके बाद वाला क्या मिलता है, n minus N one minus N two minus N three का फैक्टोरियल पान में फिर एन फोर का फैक्टोरियल, फिर n minus N one minus N two minus N three minus N four N five का माइनस एन फोर का ही फैक्टोरियल, तो ये वाला इसके अगले वाले टर्म में से कट जाता। सर हवा में काट रहे हैं ना, तो और जो लास्ट टर्म हमारा बचता तो वो वाला इसको काट देता, होता है ऐसा ना। इमेजिन करो, इमेजिन। अब ऐसा तो है नहीं कि आप वहां के तक ले जाओगे ना, ऐसे हंड्रेड थाउजेंड ऐसे करते पड़े रहो।
मजाक कर रहे हैं। देखो होगा इतना ना, इधर से ये कटेगा, इधर से ये कटेगा, इधर से इसका अगला टर्म कटेगा, ऐसे सो ऑन। इससे जस्ट पहले वाला जो टर्म होगा वो इससे कट जाएगा। आप लोग मैथ के स्टूडेंट हो, समझ जाओगे। अब देखिए ये बचा क्या हमें, फैक्टोरियल एन अपान ऊपर कुछ और कुछ बचा, यहाँ से लेकर यहाँ तक कुछ नहीं बचा। इधर क्या बचा, N one factorial, N two factorial, N three factorial, ऐसे सो ऑन, ये एन के फैक्टोरियल, यही हमारा that is a called omega, that is called omega. अगर आपको कोई तीन पार्टिकल्स दिए गए या तीन मॉलिक्यूल्स हैं आपको सेल्स में डालने हैं, तब उसके लिए अगर आपके पास सिर्फ तीन पार्टिकल्स हैं, तीन पार्टिकल तीन मॉलिक्यूल्स हैं, तब उसके लिए ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन पार्टिकल मान लो N one, N two, N three, total number of particle capital N upon में एन वन का फैक्टोरियल, एन टू का फैक्टोरियल, एन थ्री का फैक्टोरियल, यही दिखाओगे। अगर तीन पार्टिकल है, चार पार्टिकल होते तो एन फोर का फैक्टोरियल, पांच पार्टिकल होते तो एन फाइव का फैक्टोरियल तक जाता। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है या क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड है, जितना आप वहां पर दिया गया हो तो उसी हिसाब से करेंगे। अब देखिएगा जब समेशन आता है तो क्या लिखते हो, समेशन आता है N one plus N two plus N three plus one, N K तक था तो लिख सकते थे इसे summation of I equal to one से लेकर के के तक एन आई मान लेते थे। लेकिन जब मल्टीप्लिकेशन आता है तो मल्टीप्लिकेशन का साइन ऐसे लगाते हैं, समेशन आता है तो ऐसे मल्टीप्लिकेशन का साइन ऐसे लगाते हैं। तो इधर नीचे मल्टीप्लिकेशन है तो इसे ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसा भी ठीक है, लेकिन और भी छोटा में लिखना चाहे तो फैक्टोरियल एन अपान में मल्टीप्लिकेशन इसे बोलते हैं, multiplication of I equal to one to कहाँ तक, के तक, एक से लेकर के तक, और इसको लिख सकते हैं एन आई। ठीक, मतलब ये आई की वैल्यू एक से रखते जाएंगे, N one N two N three N four N five K तक रखेंगे, और ये मल्टीप्लिकेशन का साइन है। यहाँ तक तो किसी किसी कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर लिखें the total chance of distribution of n molecules in K cell known as thermodynamic probability. लिखेंगे now the total chance, now the total chance of distribute n molecules, n molecules in K cells, या और जितने भी सेल हमारे यहाँ पर हमने के माना है इसलिए मैंने के लिया, K cells known as known as thermodynamic thermodynamic probability and it is denoted as it is denoted as omega. ये ओमेगा के द्वारा डिनोट किया जाता है। सो नोट डाउन करें फटाफट से, नोट डाउन करें। तो यहाँ तक क्लियर समझ में आ गया होगा हंड्रेड परसेंट। अगला जो हमारा वीडियो आएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे जो कि काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसलिए वो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चलिए आजकल बस इतना ही, इसी तरह और खूब मेहनत से पढ़ते रहिए।